Hello my dear students, आप सभी का एक बार फिर से Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आज हमारे important टॉपिक हम लोग mid day meal scheme के बारे में डिस्कशन करेंगे। बहुत ही important टॉपिक है। इस विडियो में हम बात करेंगे इसका Introduction, इनके Objectives क्या होते हैं, Calorie Intake कितना लेना चाहिए, Benefits क्या क्या हैं, इम्प्लीमेंटेशन एंड Funding के बारे में जानेंगे। कंप्लीट कॉन्सेप्ट आपको हिंदी प्लस इंग्लिश में समझने को मिलेगा। इस विडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लें, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और जो भी व्यूअर्स इस चैनल पर पहली बार विजिट किया है, चैनल को एनालाइज जरूर करें। यदि मेरे द्वारा बनाए गए कंटेंट आपके लिए helpful होते हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पर क्लिक कर लें ताकि आप सभी को हमारे नर्सिंग से रिलेटेड विडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। विडियो को पूरा वॉच किया करें, इससे आपके कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। चलिए तो टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Introduction की। The mid day meal scheme was started in India on fifteenth August 1995 as National Programme of Nutritional Support to Primary Education in Madurai, Tamil Nadu. ठीक है, क्या कहना चाहता है याद रखिएगा, mid day meal scheme की स्थापना या शुरुआत सबसे पहले कब हुई थी? 15 अगस्त 1995 को हुई थी। और तब ये mid day meal scheme को हम किन नाम से जानते थे? याद रखिएगा, National Programme of Nutritional Support to Primary Education. ठीक है, और ये कहाँ पे स्थापना, कहाँ इसकी शुरुआत हुई थी? तो याद रखिएगा मदुरई तमिलनाडु में सबसे पहले जो है mid day meal scheme की शुरुआत हुई थी। ठीक है, कब हुई थी? 15 अगस्त 1995 को, राइट। चलिए अगला पॉइंट हमारा, it was renamed as National Programme of Mid Day Meal in Schools in October 2007। ठीक है, also known as the mid day meal scheme. अब अक्टूबर 2007 को इसका नाम बदल कर क्या कर दिया गया? National Programme of Mid Day Meal in Schools कर दिया गया, या इसी को हम जो है mid day meal scheme भी कहते हैं। ठीक है, तो यानी कि 15 अगस्त 1995 में जो नाम था, पहले क्या नाम था हमारा? National Programme of Nutritional Support to Primary Education था। ठीक, अब अक्टूबर 2007 में उसका नाम क्या कर दिया गया? Mid day meal scheme या National Programme of Mid Day Meal in School कर दिया गया। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, इन सितंबर 2021, ठीक है, mid day meal scheme was renamed as Pradhan Mantri POSHAN Scheme. ठीक, आप याद रखिए important पॉइंट है, 2021 का सितंबर 2021 में mid day meal scheme का नाम फिर से बदल दिया गया और अब क्या कर दिया गया उसका Pradhan Mantri POSHAN Scheme इसका जो है नाम रख दिया गया, राइट। चलिए चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, under the scheme hot cooked meal per day is provided to all children studying in class first to eighth enrolled in government schools, local body schools, government aided schools, special training centers, maktabs, madrasas supported under Sarva Shiksha Abhiyan. ठीक है, क्या कहना चाहता है इस योजना के तहत, ठीक है, यानी कि mid day meal scheme के तहत सर्व शिक्षा अभियान से जुड़े जितने भी हमारे जो कॉलेज हैं, स्कूल हैं, जैसे आपके सरकारी स्कूल हो जाते हैं, ठीक, स्थानीय निकाय स्कूल हो जाते हैं, ठीक है, जिनको हम लोकल बॉडी स्कूल्स कहते हैं, ठीक है, सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल हो गए, एडेड स्कूल हो गए जो गवर्नमेंट एडेड स्कूल हैं, ठीक है, विशेष प्रशिक्षण केंद्र हो गए, ठीक है, मकतब और मदरसा हो गए, ठीक। तो इनमें जो है कक्षा एक से लेकर आठ तक के सभी बच्चे हैं जिन्होंने गवर्नमेंट स्कूल और local body schools, government aided school हैं या आपके स्पेशल ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, मकतब मदरसा है, ठीक है, इनमें इन्होंने अगर इनरोल दिया है तो प्रत्येक बच्चे को जो है मिड डे मील दिया जाएगा। क्लियर है? चलिए बात कर लेते हैं हम लोग Objectives के क्या क्या इनके उद्देश्य हैं। तो सबसे पहला हमारा the primary objective of the mid day meal scheme is to improve the nutritional status of children, specially those belong to disadvantaged section of society. ठीक है, important पॉइंट है। मध्यान्ह भोजन योजना का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? याद रखिएगा, बच्चों विशेषकर समाज के वंचित वर्गों के बच्चों की पोषण स्थिति में सुधार करना है। ठीक है, यानी कि ऐसे बच्चे जिनको न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है या वो बहुत ही गरीब है, ठीक है, वो फूड नहीं इंटेक कर सकते हैं, तो ऐसे बच्चों को जो है खास तौर से ध्यान दिया जाएगा, उनको मिड डे मील दिया जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्या है, और other objectives of the scheme include, ठीक है, अब इसके अतिरिक्त ये तो हमारा मेन ऑब्जेक्ट हो गया, इसके अतिरिक्त आपके अन्य उद्देश्य भी हो सकते हैं। जैसे पहला हमारा encouraging children to attend school regularly, ठीक, ऐसे बच्चे जो स्कूल जाने में वंचित रह जाते हैं, ऐसे बच्चों को हमें प्रोत्साहित करना चाहिए कि वो पर डे जो है स्कूल जाएं, ठीक है। चलिए अगला हमारा पॉइंट है supporting local production and procurement of nutritious food, ठीक है, यानी कि स्थानीय उत्पादन और पौष्टिक भोजन की खरीद का समर्थन करना हमें। क्लियर है। चलिए अगला हमारा पॉइंट है promoting social equity and inclusion, ठीक है, सामाजिक समानता और समावेशन को बढ़ावा देना, ठीक है, यानी कि समाज में कोई भी धर्म या जात का हो, हमें सभी को जो है समान रूप से उसको इक्वलिटी मिड डे मील देना है, ठीक है, उनके साथ में अपमानजनक व्यवहार नहीं करना है या कोई ऐसा हम नहीं मानेंगे कि हाँ ये नीच जात का है या ये अपर कास्ट का है, ठीक है। जो भी बच्चे आते हैं, ठीक है, तो उनको समान रूप से उनके साथ में व्यवहार करना चाहिए, समान रूप से उनको मिड डे मील जो है देना चाहिए पर डे, ठीक है। चलिए अगला हमारा पॉइंट है enhancing the learning outcomes of children, ठीक है, बच्चों के सीखने के परिणामों को बढ़ावा देना है हमें। चलिए अब हम बात करते हैं calorie intake for mid day meal scheme, ठीक है, यानी कि एक मिड डे मील स्कीम के तहत बच्चों को कितनी कैलोरी लेनी चाहिए उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। The calories intake prescribe per child per school day is as follows, यानी कि प्रत्येक स्कूल में प्रत्येक बच्चे के लिए कैलोरीज निर्धारित की गई हैं जो कि इस प्रकार है, ठीक है। तो सबसे पहले हम Calorie Intake की बात करते हैं प्राइमरी स्कूल और अपर प्राइमरी स्कूल, ठीक है। तो प्राइमरी स्कूल में क्या है, एंड प्राइमरी स्कूल कहाँ से कहाँ तक होगा, याद रखिए एक से लेकर कक्षा पाँच तक के जो बच्चे होते हैं उनको प्राइमरी स्कूल में, और पाँच से लेकर आठ तक जो होते हैं वो अपर प्राइमरी स्कूल में आ जाते हैं, राइट। चलिए चलिए बात कर लेते हैं हम लोग एनर्जी की। तो प्राइमरी स्कूल के जो बच्चे हैं उनको कितनी एनर्जी चाहिए, हमें 450 कैलोरी की एनर्जी चाहिए, ठीक है। वहीं अपर प्राइमरी स्कूल को कितने एनर्जी चाहिए? तो याद रखिएगा 700 कैलोरीज की आवश्यकता पड़ती है उनको, ठीक है। अगला क्या हमारा प्रोटीन, तो प्रोटीन कितना प्राइमरी स्कूल वालों को चाहिए बच्चों को? 12 ग्राम, ठीक है, प्रत्येक बच्चे को 12 ग्राम चाहिए। वहीं हम अगर अपर प्राइमरी स्कूल की बात करते हैं, ठीक है, तो उनको कितना चाहिए प्रोटीन? प्रत्येक बच्चे को 20 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता पड़ेगी। क्लियर है। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग Benefits के क्या क्या इनके फायदे होते हैं। The mid day meal scheme has several benefit, ठीक है, mid day meal scheme के बहुत से फायदे होते हैं, इनमें से कुछ महत्वपूर्ण फायदे जो हैं Benefits हैं वो इस प्रकार हैं। सबसे पहला क्या हमारा improved attendance and enrolment rate. अब अटेंडेंस और इनरोलमेंट से मतलब क्या है? देखिए इनरोलमेंट का मतलब क्या होता है, हिंदी में उसको हम नामांकन कहते हैं, ठीक है, यानी कि स्कूल में एडमिशन ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का हो, ठीक है, उनकी उपस्थिति ज़्यादा से ज़्यादा हो, तो ये दोनों चीज़ें हमें जो है बढ़ाना है, ठीक है। क्या क्या बढ़ाना है? बच्चों की उपस्थिति और बच्चों का नामांकन भी, ठीक है। चलिए चलिए अगला हमारा पॉइंट है reduction in classroom hunger and malnutrition, ठीक है, यानी कि अगर हम क्लासरूम में बात करते हैं तो बच्चों में भूख और कुपोषण की कमी को कम करना है, ठीक है। अगला क्या है हमारा improved health and nutritional status of children, ठीक है, बच्चों के स्वास्थ्य और पोषण संबंधी स्थिति को इम्प्रूव करना है, राइट। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है increase concentration and cognitive ability, ठीक है, एकाग्रता और संज्ञानात्मक क्षमता में वृद्धि करना है, ठीक है, यानी कि बौद्धिक क्षमता, राइट। अगला क्या हमारा इनहेंस सोशल इक्वलिटी, सामाजिक समानता को बढ़ावा देना है, ठीक है, सबके साथ में इक्वलिटी हमें व्यवहार करना है, ठीक है, जात धर्म यहाँ पे नहीं देखा जाएगा, ठीक है, ऊंच नीच नहीं देखी जाती है बच्चों के साथ में, उनके साथ में सबके सामने आ, सबके साथ जो है समान रूप से व्यवहार करना चाहिए। क्लियर है। चलिए अगला क्या हमारा support to local farmers and producer, जैसे कि मैंने भी आपको कहा था कि जो हमारे लोकल फार्मर्स हैं, किसान हैं और जो अन्नदाता हैं, उनको क्या है समान रूप से सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि उन्हीं से जो है हम लोगों को राशन लेना है, उन्हीं से जो है अनाज लेना है मिड डे मील के लिए, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे implementation and funding of mid day meal scheme, यानी कि mid Day Meal scheme के लिए जो फंड आता है, जो पैसा आता है, उसका कैसे क्या रहेगा सिस्टम, ठीक है, और इम्प्लीमेंटेशन उसको कैसे करते हैं, जो पैसा आता है, ठीक है, कितना क्या लगेगा, उसके बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है ईच स्टेट या यूटी, यूटी क्या होता है, यूनियन टेरिटरीज, ठीक है, has to set up state screening cum monitoring committee, जिसको शॉर्ट में लोग एस एस एम सी एस कहते हैं, ठीक है, at the state, district and block level to oversee the implementation of this scheme, including stabilizing a mechanism to maintain the equality and nutritional standard of the meals, ठीक है। प्रत्येक राज्य या केंद्र शासित जो प्रदेश होते हैं, ठीक, इस योजना के कार्यान्वयन की निगरानी के लिए राज्य, ठीक, जिला, ब्लॉक स्तर पर राज्य संचालन सह निगरानी समितियां होती हैं, ठीक, उनकी स्थापना की जाती है, जिससे भोजन की गुणवत्ता और पोषण मानकों को बनाए रखने के लिए एक तंत्र स्थापित करना भी शामिल है, राइट।
चलिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा, this is a centrally sponsored scheme. जैसे कि हम जानते हैं जो mid day meal scheme होती है ये सेंट्रल गवर्नमेंट की एक स्कीम होती है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है hence the cost is shared between the centre and states, ठीक है। अब याद रखिएगा यहाँ पे जो हमारा केंद्र सरकार होती है यहाँ पे ये सिक्सटी परसेंट फंड देती है, वहीं जो स्टेट होता है वो फोर्टी परसेंट फंड देगा, ठीक है। ये दोनों के बीच में साझेदारी होती है, क्लियर है। चलिए इसका नोडल मिनिस्ट्री कौन होता है, तो याद रखिएगा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, जिसको हम शिक्षा मंत्री कहते हैं, ठीक है, वो इसका नोडल मंत्रालय होगा, राइट। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छे तरह समझ में आ गया होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, take care, bye bye, thank you so much.